सभी साथियों को नमस्कार। हम पढ़ रहे थे राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन और आज की इस क्लास के माध्यम से हम भरतपुर प्रजामंडल को विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों के आधार पर एक नए अंदाज में बहुत ही शानदार तरीके से पढ़ने वाले हैं। यदि क्लास आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं भरतपुर प्रजामंडल। दोस्तों, भरतपुर में जन जागरण की बात करें तो यहाँ पर जन जागरण का श्रेय गोपीलाल यादव को जाता है। किसको जाता है? गोपीलाल यादव को। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, भरतपुर में जन जागरण का जो कार्य है वो किसके द्वारा किया गया? गोपीलाल यादव के द्वारा। गोपीलाल यादव ने 1928 में एक संगठन बनाया था। कब बनाया था? 1928 ईस्वी में। और उस संगठन का नाम था भरतपुर राज्य प्रजा संघ। क्या नाम था? भरतपुर राज्य प्रजा संघ की जो स्थापना है वो कब होती है? 1928 में। और ये स्थापना किसके द्वारा की जाती है? गोपीलाल यादव के द्वारा। और इसके माध्यम से लोगों में जन जागरण का कार्य किया जाता है गोपीलाल यादव के द्वारा। इसके अलावा याद रखें, इस संगठन का अध्यक्ष जो है वो गोपीलाल यादव को ही बनाया जाता है। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, भरतपुर राज्य प्रजा संघ का जो अध्यक्ष है वो किसे बनाया जाता है? गोपीलाल यादव को, जबकि देशराज को इस संगठन का सचिव बनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, भरतपुर राज्य प्रजा संघ का जो सचिव है वो किसे बनाया जाता है? देशराज को, जबकि इसका जो अध्यक्ष है वो किसे बनाया जाता है? गोपीलाल यादव को। अब हम क्रम वाइज क्वेश्चन लेकर के भरतपुर प्रजामंडल को विस्तार से पढ़ेंगे। और पहला क्वेश्चन आपके सामने है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन में आपको पूछा गया है, ब्रिटिश सरकार द्वारा भरतपुर के महाराजा कृष्ण सिंह को पद से हटाकर किसे भरतपुर का प्रशासक नियुक्त किया? बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं Duncan Mackenzie, major Sawer, Lord Wavell और मेजर बर्टन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number A, Duncan Mackenzie. Bharatpur के महाराजा कृष्ण सिंह के समय 1917 ईस्वी में भरतपुर में हिंदी साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट, 1917 में भरतपुर में किसका आयोजन किया जाता है? हिंदी साहित्य सम्मेलन। हिंदी साहित्य सम्मेलन का जो आयोजन है वो कब किया जाता है? 1917 में। किसके द्वारा किया जाता है? भरतपुर के महाराजा हुआ करते थे उस समय कृष्ण सिंह। तो कृष्ण सिंह के समय 1917 में भरतपुर में हिंदी साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया गया। और याद रखें, इस सम्मेलन में किसने भाग लिया था? Very important, Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore. इसके अलावा गौरी शंकर ओझा, गौरीशंकर, हीराचंद ओझा, इनके द्वारा इस सम्मेलन में भाग लिया गया था। इस सम्मेलन के दौरान महाराजा कृष्ण सिंह के द्वारा उत्तरदायी शासन स्थापित करने, हिंदी को राजभाषा बनाने और शुद्धि आंदोलन चलाने की घोषणा की गई। तो महाराजा कृष्ण सिंह के द्वारा इस सम्मेलन के दौरान कौन-कौन सी घोषणाएं की गई उनको आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। उत्तरदायी शासन स्थापित करने, इसके अलावा हिंदी को राजभाषा बनाने और शुद्धि आंदोलन चलाने की घोषणा इस सम्मेलन के दौरान की जाती है। किसके द्वारा? महाराजा कृष्ण सिंह के द्वारा, जिसके कारण अंग्रेजों ने कृष्ण सिंह को पद से हटाकर डंकन मैकेंजी को भरतपुर का प्रशासक नियुक्त किया। इसलिए अच्छा क्वेश्चन बनता है, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। महाराजा कृष्ण सिंह को पद से हटा करके किसे भरतपुर का प्रशासक नियुक्त किया गया? डंकन मैकेंजी को। इसके अलावा याद रखें, महाराजा कृष्ण सिंह राजपूताना के एकमात्र ऐसे राजा हुए हैं जिन्होंने शुद्धि आंदोलन चलाने की घोषणा की। पूरे राजपूताना के एकमात्र ऐसे राजा जिन्होंने शुद्धि आंदोलन चलाने की घोषणा की, उनका नाम है महाराजा कृष्ण सिंह, भरतपुर के महाराजा कृष्ण सिंह। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number A, Duncan Mackenzie. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। 1938 ईस्वी में भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना गोपीलाल यादव और मास्टर आदित्यनाथ के द्वारा कहाँ की गई? ऑप्शन आपको दिए गए हैं कोलकाता, रेवाड़ी, भरतपुर और मुंबई। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, रेवाड़ी। 1938 ईस्वी में आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 1938 ईस्वी में गोपीलाल यादव, इसके अलावा किशनलाल जोशी और मास्टर आदित्यनाथ के द्वारा भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना की जाती है। और याद रखें, भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ की जाती है? रेवाड़ी, हरियाणा में की जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट। 1938 में भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना होती है किसके द्वारा? गोपीलाल यादव, मास्टर आदित्येंद्र या फिर मास्टर आदित्यनाथ, इसके अलावा किशन लाल जोशी, किशन लाल जोशी के द्वारा भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई 1938 ईस्वी में। और कहाँ पे की गई? रेवाड़ी में। और गोपीलाल यादव को प्रजामंडल का अध्यक्ष बनाया गया। इस प्रजामंडल का जो अध्यक्ष है वो किसे बनाया गया? गोपीलाल यादव को। जबकि इसका उपाध्यक्ष जो है वो किसे बनाया जाता है? रेवती शरण उपाध्याय। रेवती शरण उपाध्याय को इसका उपाध्यक्ष बनाया जाता है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, रेवाड़ी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, भरतपुर प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया? ऑप्शन आपको दिए गए हैं मास्टर आदित्येंद्र, जगन्नाथ दास, गंगा प्रसाद और गोपीलाल यादव। तो अभी हमने डिस्कस किया भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना 1938 में कहाँ पे की गई? रेवाड़ी में। और इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? गोपीलाल यादव को। जबकि इसका उपाध्यक्ष किसे बनाया जाता है? रेवती शरण उपाध्याय को। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number D, Gopilal Yadav. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। 30 दिसंबर 1940 ईस्वी को भरतपुर प्रजा परिषद का पहला सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में हुआ? ऑप्शन आपको दिए गए हैं गोपीलाल यादव, हरिप्रसाद शर्मा, जे नारायण व्यास और जुगल किशोर चतुर्वेदी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C, J Narayan Vyas. अभी हमने पढ़ा कि महाराजा कृष्ण सिंह को अंग्रेजों द्वारा पद से हटाकर डंकन मैकेंजी को भरतपुर का प्रशासक नियुक्त किया गया और इसके बाद बृजेंद्र सिंह भरतपुर का राजा बनता है। कृष्ण सिंह के बाद भरतपुर का जो राजा है वो कौन बनेगा? बृजेंद्र सिंह। महाराजा कृष्ण सिंह के बाद डंकन मैकेंजी और इसके बाद बृजेंद्र सिंह को भरतपुर का राजा बनाया जाता है और इसके बाद 1938 ईस्वी में रेवाड़ी में गोपीलाल यादव के द्वारा भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना की जाती है। आगे चल करके उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में भरतपुर प्रजामंडल और महाराजा बृजेंद्र सिंह के मध्य एक समझौता होता है और उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में ही भरतपुर प्रजामंडल पर रोक लगा दी जाती है। इसके बाद उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में भरतपुर प्रजामंडल पर रोक लगा देने के कारण उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में ही मास्टर आदित्यनाथ के द्वारा एक नया संगठन बनाया जाता है। उस संगठन को आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, भरतपुर राज्य प्रजा परिषद। भरतपुर राज्य प्रजा परिषद की जो स्थापना है वो कब की जाती है? उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। और किसके द्वारा की जाती है? मास्टर आदित्येंद्र या फिर मास्टर आदित्यनाथ के द्वारा। और आगे चल कर के 30 दिसंबर 1940 ईस्वी को भरतपुर में इसका प्रथम अधिवेशन का आयोजन किया गया। तो भरतपुर राज्य प्रजा परिषद का जो प्रथम अधिवेशन है वो कब होता है? 30 दिसंबर 1940 ईस्वी को। और इसका जो आयोजन है वो कहाँ पे किया गया? भरतपुर में। इसकी अध्यक्षता जो है वो किसके द्वारा की जाती है? जय नारायण व्यास के द्वारा। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C, Jai Narayan Vyas. जबकि भरतपुर राज्य प्रजा परिषद के दूसरे अधिवेशन की हम बात करें तो इसके दूसरे अधिवेशन का आयोजन 23 मई 1945 को किया गया। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, भरतपुर राज्य प्रजा परिषद के दूसरे अधिवेशन का आयोजन कब किया गया? 23 मई 1945 को। और ये आयोजन कहाँ पे किया गया?
बयाना भरतपुर में। कहाँ पे किया जाता है? बयाना भरतपुर में। और इसकी अध्यक्षता भी जयनारायण व्यास के द्वारा ही की जाती है। इसके अलावा तीसरे अधिवेशन की बात करें तो भरतपुर राज्य प्रजा परिषद का जो तीसरा अधिवेशन है इसका आयोजन 1946 में किया जाता है और कहाँ पे किया जाता है? कामा भरतपुर में। लेकिन इसकी जो अध्यक्षता है वो किसके द्वारा की जाती है? पट्टाभी सीतारमैया। वेरी इंपॉर्टेंट। तीसरे अधिवेशन भरतपुर राज्य प्रजा परिषद के तीसरे अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वो किसके द्वारा की गई? पट्टाभी सीतारमैया के द्वारा की जाती है। और इस अधिवेशन के दौरान पट्टाभी सीतारमैया ने एक नारा दिया, अब न तो जाट न ही राजपूत का राज होगा बल्कि जनता का राज होगा। तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, अब न तो जाट न ही राजपूत का राज होगा बल्कि जनता का राज होगा। ये नारा किसके द्वारा दिया गया? पट्टाभी सीतारमैया के द्वारा भरतपुर राज्य प्रजा परिषद के तीसरे अधिवेशन के दौरान। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंट, महाराजा ब्रजेंद्र सिंह के भाई हुआ करते थे ठाकुर देशराज, और ठाकुर देशराज के द्वारा उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, ठाकुर देशराज के द्वारा उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में जमींदार किसान सभा, जमींदार किसान सभा की स्थापना की जाती है। तो जमींदार किसान सभा की जो स्थापना है वो कब की जाती है? उन्नीस सौ उनचालीस में, और किसके द्वारा? ठाकुर देशराज के द्वारा। और 22 अक्टूबर 1942 में ब्रिज जया प्रतिनिधि सभा की स्थापना की। किसने की? ठाकुर देशराज ने। तो इसको आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 22 अक्टूबर 1942 ईस्वी को ब्रिज जया प्रतिनिधि सभा की स्थापना की गई। किसके द्वारा? ठाकुर देशराज के द्वारा। ब्रिज जया प्रतिनिधि सभा की स्थापना कब की जाती है? 22 अक्टूबर 1942 को, और किसके द्वारा की गई? ठाकुर देशराज के द्वारा। ये वही ठाकुर देशराज है जिसने शेखावाटी किसान आंदोलन के दौरान पलथाना सीकर में जाट प्रजापति महायज्ञ का आयोजन किया था। और याद रखें, इस ब्रिज जया प्रतिनिधि सभा का जो नेता है वो किसे बनाया जाता है? जुगल किशोर चतुर्वेदी को। और इसका जो उपनेता है वो किसे बनाया जाता है? मास्टर आदित्यनाथ को बनाया जाता है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, जय नारायण व्यास। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, भरतपुर प्रजा परिषद का दूसरा अधिवेशन 23 मई 1945 को कहाँ आयोजित किया? तो अभी हमने भरतपुर राज्य प्रजा परिषद के तीनों अधिवेशनों की चर्चा हमने की। ऑप्शन आपको दिए गए हैं पुष्कर, बयाना, ब्यावर और रेवाड़ी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बयाना। अभी हमने डिस्कस किया कि भरतपुर राज्य प्रजा परिषद के प्रथम अधिवेशन का आयोजन कहाँ पे किया गया? भरतपुर में। जबकि इसके दूसरे अधिवेशन का आयोजन 23 मई 1945 को कहाँ किया जाता है? बयाना भरतपुर में। और इसके तीसरे अधिवेशन का जो आयोजन है वो 1946 में कहाँ पे किया गया? कामा भरतपुर में। कहाँ पे किया जाता है? कामा भरतपुर में। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी, बयाना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, ब्रिज जन प्रतिनिधि समिति का गठन कब किया गया, जिसके नेता जुगल किशोर चतुर्वेदी और उपनेता मास्टर आदित्यनाथ बने? तो अभी हमने डिस्कस किया, ऑप्शन आपको दिए गए हैं 1938, 1940, 1942 और 1945। ब्रिज जन प्रतिनिधि सभा का जो गठन है वो कब किया जाता है? 1942 ईस्वी में। किसके द्वारा? ठाकुर देशराज के द्वारा। और इसके नेता किसे बनाए जाते हैं? जुगल किशोर चतुर्वेदी को, जबकि उपनेता किसे बनाया जाता है? मास्टर आदित्यनाथ को। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी 1942। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से भरतपुर कांग्रेस मंडल के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन आपको दिए गए हैं जुगल किशोर चतुर्वेदी, मास्टर आदित्यनाथ, गोकुल वर्मा और हरि प्रसाद शर्मा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C Gokul Verma. 1937 ईस्वी में पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रेरणा से भरतपुर में कांग्रेस मंडल की स्थापना की गई। कब की जाती है? 1937 ईस्वी में। किसकी प्रेरणा से? पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रेरणा से भरतपुर में कांग्रेस मंडल की स्थापना की गई, जिसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? गोकुल वर्मा को। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C Gokul Verma. अब भरतपुर प्रजामंडल से संबंधित कुछ दिवस आप यहाँ से नोट कर सकते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं। पहला आप यहाँ से नोट करें 25 दिसंबर 1944, 25 दिसंबर 1944 ईस्वी को भरतपुर राज्य प्रजा परिषद दिवस मनाया गया। कब मनाया गया? 25 दिसंबर 1944 को भरतपुर राज्य प्रजा परिषद दिवस मनाया गया। दूसरा आप यहाँ से नोट करें 11 जुलाई 1945, 11 जुलाई 1945 ईस्वी को भरतपुर में दमन विरोधी दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस मनाया गया? दमन विरोधी दिवस। और ये दमन विरोधी दिवस जो है वो कब मनाया गया? 11 जुलाई 1945 को। तीसरा आप यहाँ से नोट करें 16 से 17 अगस्त, 16 से 17 अगस्त 1945 ईस्वी को महाराजा के द्वारा जापान पर विजय का उत्सव मनाया गया। महाराजा के द्वारा जापान पर विजय का जो उत्सव है भरतपुर में वो कब मनाया जाता है? 16 से 17 अगस्त 1945 ईस्वी को। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंट 26 अक्टूबर 1945 ईस्वी को, 26 अक्टूबर 1945 ईस्वी को बसंत लाल वर्मा के नेतृत्व में लक्ष्मण सिंह मंदिर के पास इंडोनेशिया दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस मनाया गया?
इंडोनेशिया दिवस। भरतपुर में इंडोनेशिया दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 26 अक्टूबर 1945 ईस्वी को। और ये किसके नेतृत्व में मनाया गया? बसंत लाल वर्मा के नेतृत्व में। कहाँ पे? भरतपुर में लक्ष्मण मंदिर के पास। इसके अलावा 9 अगस्त, आगे आप यहाँ से नोट करें, 9 अगस्त 1945, 9 अगस्त 1945 ईस्वी को भरतपुर में मुक्ति दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस मनाया गया? मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? 9 अगस्त 1945 ईस्वी को। इसके अलावा 5 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, वेरी इंपॉर्टेंट, 5 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को बेगार विरोधी दिवस मनाया गया, जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। बेगार विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? 5 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। भरतपुर में एक जगह है भैसावर, जहां पर किसान बेगार विरोधी दिवस मना रहे थे। इसके अलावा लॉर्ड वेवेल के भरतपुर आगमन के विरोध में आंदोलन भी कर रहे थे। इस आंदोलन के दमन के दौरान रमेश स्वामी शहीद हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप नोट कर सकते हैं, 5 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को हुए आंदोलन में कौन शहीद होते हैं? रमेश स्वामी। और आगे चल कर के 18 मार्च 1948 ईस्वी को, 18 मार्च 1948 ईस्वी को भरतपुर का विलय कर लिया जाता है और 18 मार्च 1948 को भरतपुर भी मत्स्य संघ का हिस्सा बनता है। इस प्रकार से भरतपुर प्रजामंडल आपका कंप्लीट होता है। वो सभी बातें जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड थी भरतपुर प्रजामंडल के बारे में, उन सभी को हमने पढ़ा। आगे हम पढ़ेंगे धौलपुर प्रजामंडल। धौलपुर में हम जन जागरण की बात करें तो यहाँ पर जन जागरण का जो श्रेय है वो किसको जाता है? यमुना प्रसाद को। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, धौलपुर में जन जागरण का जो श्रेय है वो किसको जाता है? यमुना प्रसाद को जाता है। 1910 ईस्वी में यमुना प्रसाद और ज्वाला प्रसाद ने मिलकर के आचार सुधारणी सभा की स्थापना की। वेरी इंपॉर्टेंट, आचार सुधारणी सभा की जो स्थापना है, आचार सुधारणी सभा की स्थापना कब की जाती है? 1910 ईस्वी में की जाती है। और किसके द्वारा? यमुना प्रसाद और ज्वाला प्रसाद के द्वारा। और 1911 ईस्वी में आर्य समाज के माध्यम से जन जागरण का कार्य किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट, 1911 ईस्वी में भरतपुर में आर्य समाज के द्वारा जन जागरण का कार्य किया गया। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंट, राजस्थान में धौलपुर ही एकमात्र ऐसी रियासत थी जिसमें आर्य समाज का सर्वाधिक हस्तक्षेप रहा। और 1918 ईस्वी में स्वामी श्रद्धानंद के नेतृत्व में आर्य समाज ने धौलपुर में अनेक मंदिरों की स्थापना की और स्वशासन आंदोलन चलाया। तो उसको आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, धौलपुर में स्वशासन आंदोलन जो है वो किसके द्वारा चलाया गया? स्वशासन आंदोलन किसके द्वारा चलाया जाता है? स्वामी श्रद्धानंद के द्वारा या फिर आर्य समाज के द्वारा। इस प्रकार से याद रखें, धौलपुर राजपूताना में एकमात्र ऐसी रियासत थी जिसमें आर्य समाज का सर्वाधिक हस्तक्षेप रहा। इसके अलावा आगे चल कर के 1934 ईस्वी में उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में ज्वाला प्रसाद और इंदुलाल जौहरी ने मिलकर के नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की। वेरी इंपॉर्टेंट, नागरी प्रचारणी सभा की जो स्थापना है वो कब की जाती है? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में की जाती है। और किसके द्वारा? ज्वाला प्रसाद और इंदुलाल जौहरी के द्वारा। और इसी के अंतर्गत एक पुस्तकालय और एक वाचनालय खोल करके लोगों में राजनीतिक चेतना का प्रयास किया गया। और आगे चल कर के उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में ज्वाला प्रसाद ने धौलपुर में हरिजनोद्धार आंदोलन चलाया। कौन सा आंदोलन चलाया? हरिजनोद्धार आंदोलन जो है वो किसके द्वारा चलाया जाता है? ज्वाला प्रसाद के द्वारा। और कब चलाया जाता है? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। ज्वाला प्रसाद के द्वारा भरतपुर में उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में कौन सा आंदोलन चलाया गया? हरिजनोद्धार आंदोलन चलाया गया। इस प्रकार से धौलपुर प्रजामंडल के बारे में कुछ बेसिक सी जानकारियों को हमने पढ़ा। अब क्रम वाइज क्वेश्चंस लेकर के धौलपुर प्रजामंडल को विस्तार से पढ़ेंगे। और अगला क्वेश्चन आपके सामने है आपकी स्क्रीन पर, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, स्वामी श्रद्धानंद को किस रियासत में जन जागरण का कार्य करने के लिए जाना जाता है? तो अभी हमने डिस्कस किया कि आर्य समाज का प्रभाव किस रियासत पे सर्वाधिक रहा है, धौलपुर रियासत पे। इस प्रकार से ऑप्शन आपको दिए गए हैं करौली, धौलपुर, भरतपुर और सिरोही। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी धौलपुर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? ऑप्शन आपको दिए गए हैं कृष्णदत्त पालीवाल, कांतिलाल चौथानी, तिलोकचंद माथुर और चुन्नीलाल प्रभाकर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number A Krishna Dutt Paliwal. उन्नीस सौ छत्तीस तक की घटनाओं को हम पढ़ चुके हैं। उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में ही कृष्णदत्त पालीवाल, इसके अलावा ज्वाला प्रसाद और इंदुलाल जौहरी ने मिलकर के धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना की। इस प्रकार से धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की जाती है? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। किसके द्वारा? ज्वाला प्रसाद, इंदुलाल जौहरी और कृष्णदत्त पालीवाल के द्वारा। और याद रखें कृष्णदत्त पालीवाल को प्रजामंडल का अध्यक्ष बनाया जाता है। तो धौलपुर प्रजामंडल का जो अध्यक्ष है वो किसे बनाया गया? कृष्णदत्त पालीवाल को। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number A Krishna Dutt Paliwal. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, एक और शानदार क्वेश्चन आपके सामने, तसीमो कांड का संबंध किस प्रजामंडल से है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं करौली, धौलपुर, बीकानेर और भरतपुर। दोस्तों उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में प्रजामंडल की स्थापना के बाद जनता द्वारा अपनी मांगों को लेकर के आंदोलन चलता रहा, लेकिन आगे चल कर के ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ ईस्वी को धौलपुर में एक गांव पड़ता है तसीमो। कौन सा गांव? तसीमो। तसीमो गांव में प्रजामंडल के अधिवेशन के दौरान ठाकुर छतर सिंह परमार और ठाकुर पंचम सिंह कछवाहा के द्वारा 11 अप्रैल उन्नीस ईस्वी को तिरंगा फहराया गया, जिसके कारण पुलिस ने दोनों को गोली मार दी और ठाकुर छतर सिंह और पंचम सिंह शहीद हो जाते हैं। और आज भी इन शहीदों की याद में 11 अप्रैल को तसीमो गांव में मेला लगता है। किसी ने बड़ा सही कहा है कि शहीदों की चिताओं पे लगेंगे हर वर्ष मेले और वतन पे मरने वालों का बाकी यही निशा होगा। इस प्रकार से आगे चल कर के 18 मार्च 1948 ईस्वी को 18 मार्च 1948 ईस्वी को धौलपुर रियासत का विलय कर लिया जाता है और इसे भी मत्स्य संघ में शामिल कर दिया जाता है। इस प्रकार से धौलपुर प्रजामंडल भी आपका कंप्लीट होता है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। कल मिलते हैं कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।